pakistan इन दिनों जलवायु प्रेरित मानवीय आपदा से जूझ रहा है, क्योंकि जलवायु परिवर्तन की वजह से सामान्य से अधिक बरसात हुई है। इसके चलते देश के कई हिस्सों में बाढ़ आ गई है। इससे लोग पलायन करने को मजबूर हैं। वहीं सरकार ने भी इसे देखते हुए देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी है। pakistan में असामान्य वर्षा, बादल फटने, ग्लेशियर के ओवरफ्लो होने से बाढ़ जैसी स्थिति बन गई है और इस बाढ़ से मरने वालों की संख्या 900 से ज़्यादा हो गई है। ISPR ने खुलासा किया कि pakistan के चार प्रांतों बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब दक्षिण और खैबर पख्तूनख्वा के निवासी इस मानसूनी बारिश के कारण बाढ़ से भाग रहे हैं। राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण द्वारा जारी एक रिपोर्ट से पता चला है कि पिछले 24 घंटों में लगभग तिहत्तर लोगों की मौत हुई है। इस बीच बयासी हज़ार तैंतीस घर क्षतिग्रस्त हो गए हैं और 710 मवेशी मारे गए हैं। एनडीएमए के अनुसार भारी मानसून वर्षा और बाढ़ से संबंधित घटनाओं के कारण एक सौ इक्यानवे महिलाओं सहित लगभग 400 लोगों की जान चली गई है, जबकि 1000 से अधिक लोग घायल हो चुके हैं। रिकॉर्ड तोड़ मानसूनी बारिश के कारण लोग बाढ़ से पलायन कर रहे हैं। जलवायु परिवर्तन मंत्री सीनेटर शेरी रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि देश में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा कर दी गई है, क्योंकि प्रधानमंत्री शहबाज शरीफ और विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो जरदारी ने विदेश में अपनी आधिकारिक यात्राएँ स्थगित कर दी है। शहबाज शरीफ की अपील पर अंतर्राष्ट्रीय संगठनों ने गुरुवार को pakistan की राहत के लिए 500 मिलियन दान करने का फैसला किया है। उन्होंने आगे कहा कि दक्षिणी pakistan में भारी बारिश हो रही है, जिसमें सिंध के तेईस जिलों को आपदा प्रभावित घोषित किया गया है। अगस्त के महीने में अब तक औसतन एक सौ छियासठ मिलीमीटर बारिश हुई है, जो सामान्य से 241 अधिक है, जबकि इसके दक्षिण हिस्से, विशेष रूप से सिंध के सात अधिक बारिश हुई है। मौसम की सामान्य औसत बारिश की तुलना में ये आंकड़े खतरनाक हैं। pakistan में भारी बारिश के चलते विपक्षी पार्टी पीटीआई के अध्यक्ष इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा करने का फैसला किया है। पत्रकारों से बात करते हुए पूर्व सूचना मंत्री फवाद चौधरी ने कहा कि खान कल बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों का दौरा करेंगे। उन्होंने संबंधित अधिकारियों की लापरवाही के लिए आलोचना करते हुए कहा, राज्य ने लोगों के मुद्दों से खुद को दूर कर लिया है, क्योंकि वे पीटीआई प्रमुख के खिलाफ झूठे मामले दर्ज करने पर अधिक ध्यान केंद्रित कर रहे हैं। pakistan के लिए विश्व बैंक के कंट्री डायरेक्टर नाजी बिन हासनी ने प्रधानमंत्री को 35 करोड़ डॉलर की तत्काल सहायता देने की बात कही है। इस सप्ताह के अंत तक धनराशि का पूर्ण वितरण कर दिया जाएगा। pakistan को 110 मिलियन डॉलर विश्व खाद्य कार्यक्रम द्वारा सहायता दी गई है। 20 मिलियन डॉलर एशियाई विकास बैंक से, 30 मिलियन पाउंड से अधिक ब्रिटेन द्वारा सहायता मिल चुकी है। बता दें कि पर्यावरण एनजीओ जर्मन वॉच द्वारा ग्लोबल क्लाइमेट रिस्क इंडेक्स के अनुसार मौसम के लिए सबसे कमज़ोर समझे जाने वाले देशों की सूची में pakistan आठवें स्थान पर है। फिलहाल के लिए बस इतना ही। आगे की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Newsite. धन्यवाद।